चलो बेटा शुरू करते हैं, नया फ्रेश लेक्चर है, application of Gauss law, Gauss नियम के अनुप्रयोग पढ़ रहे हैं हम लोग कि कहाँ यूज आता है। तो ये कौन सा है? तीसरा है, ये रहा थर्ड। पहला पढ़ चुके हैं, लाइन चार्ज के लिए था, ठीक है। दूसरा पढ़ चुके हैं, शीट के लिए था, यानी, यानी परत के लिए, गुड। और ये किसके लिए है? प्लेट के लिए है। किस चीज़ के लिए है? पट्टिका के लिए। लेकिन कौन सी पट्टिका? चालक। सेकंड वाला कौन सा था? अचालक। ये conducting plate है, ये बना दी conducting plate. तो इसका मैंने एग्जांपल बताया था तुम्हें, बहुत अच्छा। लोटे चोकोपाई का डब्बा लिया था और हमने कहा था कि हमने एक सरफेस एज्यूम की है, पृष्ठ एज्यूम किया, वो क्या है? बेलन। और चालक पट्टिका हमें दे रखी है, ये रही चालक पट्टिका, ये रहा डायग्राम, बोल लो थ्री डी है, ये रहा थ्री डी, दिख रहा है, गुड। ये डाल दिया मैंने इसके अंदर इस पृष्ठ को जो हमने कल्पना की है, ये रहा। पिछले बार इलेक्ट्रिक फील्ड पीछे भी जा रहा था, इस बार इलेक्ट्रिक फील्ड देखो अंदर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाता है। इस साइड वाले इलेक्ट्रिक फील्ड जो अंदर गया है, आर पार नहीं निकला है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड। लेकिन सिर्फ अब इसका निकलेगा एक तो इस वाले का और एक इस डायरेक्शन में, कौन इस डायरेक्शन में। तो ये जो पृष्ठ हमने सेलेक्ट की है इसका क्षेत्रफल सदिश किधर है? इसका क्षेत्रफल सदिश, ये जो गोला मुझे दिख रहा है इसका मेरी तरफ आ जाएगा, 90 डिग्री बनाएगा, ठीक है। बैठ गया बाहर, आउटवर्ड, ये रहा गोला आउटवर्ड, इस पृष्ठ के बाहर होना चाहिए। इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर जा रहा है, एस भी इधर जा रहा है, इन दोनों के बीच का एंगल कितना बना? जीरो डिग्री। लेकिन इस पृष्ठ से 90 डिग्री किसका बना है? क्षेत्रफल सदिश का। एक ऊपर जाएगा, ऊपर जा रहा है, बैठ गया ये सब तो इजी मामला, लोटे चोको पाई। आगे देखो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, वो तुमसे ये पूछ लेता है कि डिफरेंस बताओ कि परत और पट्टिका में क्या डिफरेंस है। अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो ये पढ़ रहे हैं प्लेट, पट्टिका, कौन सी? चालक। और ये क्या थी? अचालक, नॉन कंडक्टिंग। ये पीछे वाले लेक्चर में आई थी, वो डिफरेंस पूछ लेता है। और सबसे अच्छा डिफरेंस तुम्हारी बुक के अंदर दे रखा, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, उसने दे रखा है इंग्लिश वाली बुक में देखो, the basic difference between a non conducting sheet, non conducting sheet की बात कर रहा है, शीट है लेकिन कौन सी? नॉन कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग पूरा बोलो जब बोलो तो, ठीक है, अचालक परत, जब बोल ही रहे तो पूरा बोलो, अचालक परत। हाँ, तो कह रहा है the basic difference between a non conducting sheet and a conducting plate. Plate कौन सी? कंडक्टिंग है, चालक पट्टिका। Is that the charge is only there where it is provided on a sheet. कह रहा है जो परत है उसको जब तुम चार्ज दोगे, ये परत है मेरी, ये, ये कोई थ्री डी नहीं है, देखो इसके देखो यहाँ पे और निकले हुए हैं, ये रहे मुँह, और ये इसमें कहीं निकले, ये थ्री डी नहीं है, समझ में आ गया? थ्री वी में नहीं है, दो वी में नहीं है, एक वी में। कह रहा है इसको जब चार्ज दोगे ना तो वहीं पड़े रहते हैं, आवेश दो वहीं पड़े रहते हैं, कोई कहीं नहीं जाता, क्योंकि ये क्या है? अचालक है। क्यों पड़े रहते हैं? तो तुम बोलना अचालक है, अचालक में आवेश गति नहीं कर सकते। पट्टिका में क्या होता है? हिंदी वाले देखो, अचालक परत एवं चालक पट्टिका में मूलभूत अंतर यह है कि परत पर आवेश उसी स्थान पर विद्यमान रहता है। परत को मैंने चार्ज दिया, यहीं पड़े हुए हैं जहां दिया जाता है, जबकि जहां पे दिया जाता है वहां पे, जबकि चालक पट्टिका में ये दोनों पृष्ठ पर समान रूप से विद्यमान होता है तथा चालक पट्टिका के आंतरिक भाग में विद्युत क्षेत्र शून्य होता है। अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य होगा, ये रहा लिखा हुआ है, ठीक है ना। और इसको अगर तुमने दे दिया चार्ज, ठीक है, ये चार्ज दे दिया तो ये कहाँ आ जाएगा, उसके सरफेस पे आ जाएगा, पृष्ठ पे आ जाता है। तो अंदर कितना रहा, अंदर, अंदर रह जाता है जीरो हमेशा। तो अंदर ही लिख रहा हूं मैं, अंदर जीरो रह जाता है इलेक्ट्रिक फील्ड, कौन, विद्युत क्षेत्र, ये तय है। बैठ गया, तुम्हारे बुक में लिखा हुआ है, इसलिए मैं देख रहा हूं कि तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं हो, ना उल्टे सीधे किसी के पढ़ने की जरूरत, सब इसमें बहुत अच्छे से लिखा हुआ है। तो अब इसको पढ़ते हैं हम, डेरिवेशन करते हैं। ये तुम्हारा डिफरेंस आ गया, याद रहेगा तुम्हें डिफरेंस कि चालक के अंदर, अंदर क्या होता है, आवेश गति कर सकते हैं। तो चलो गाउसियन सरफेस को हम लोग अज्यूम कर ही लिया हमने, ये सब है ही। गॉस लॉ हमारा क्या कहता है, phi equals to E dot D S, vector लगाने हो तो लगा देना, डॉट बोल रहे हो तो, is equals to summation Q upon epsilon naught. बोलो यहां से अब हमें समेशन क्यू भी निकालना पड़ेगा। तो हम जानते हैं कि अंदर तो हम ले ही नहीं रहे, अंदर तो बचे ही नहीं। अब तुम बोलोगे कि थ्री डी है, वॉल्यूम है, इसका तो लंबाई चौड़ाई और अंदर भी है तो गहराई भी होगी, नहीं, बाहर आ गए सारे के सारे, दिए अंदर थे, सुई लगाई थी अंदर, लेकिन बाहर आ गए। ये रहा, ये खड्डा है, इसके अंदर डाला था कुछ चीज़, ऊंचक के बाहर आ गई, यहाँ फैल गए। तो ये क्या है, लंबाई, ये क्या है, चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई, जो बोलना चाहो, जैसे लंबाई इसको बोल रहे हो, चौड़ाई इसको बोल दो। यहाँ आ गया आवेश, अंदर है ही नहीं। जब अंदर आवेश ही नहीं है तो ये क्या है, जीरो है, तभी तो जीरो हुआ ना भाई, आवेश है ही नहीं तो समझो ना बात को यार। तो क्या लेंगे, पृष्ठीय आवेश घनत्व, सरफेस चार्ज डेंसिटी, गुड। क्या होती है, Q equals to sigma S. S क्या है, सरफेस, पृष्ठ जो हमने ली उसका क्षेत्रफल। और यहाँ पे मैं सिग्मा लगा देता हूँ, समेशन लगा देता हूँ, कोई फर्क पड़ रहा है, कुछ नहीं पड़ रहा, क्योंकि क्यू क्या है, चाहे एक हो चाहे ये लगाओ, ये टोटल क्यू है, ये टोटल क्यू है। बोलो यहां तक बैठ गया। अब इसके तीन टुकड़े होंगे ये वाले, तो ई डॉट डी एस ले लेते हैं, ये क्लोज इंटीग्रल है, बंद कर दिया समांतर को, तो ई डॉट ये एस वन के लिए ले लेते हैं, एस वन इसलिए माना। अच्छा तुम एस वन एस टू अपने मर्जी से मान सकते हो, ठीक है ना। मैं मान रहा था इसको एस वन, इसको एस टू और इसको एस थ्री मान रहा था, लेकिन फिर मुझे लगा कि तुम लोग कंफ्यूज हो जाओगे बुक को देख के कि यार बुक में उसको एस वन माना उसको जीरो कर, कोई किसी को मान लो, कोई फर्क नहीं, एक जीरो होना है और ये भी जीरो होना है, इन दोनों को जीरो होना है, एक बचना है, तो कोई भी बचो ना, क्या नाम से फर्क पड़ता है, ठीक है। ई डॉट डी एस और इसमें कितना बन रहा है, कॉस जीरो डिग्री। ई और एस के बीच में ये देखो दो एरो लगे हुए हैं, ई भी इधर जा रहा है, एस भी इधर जा रहा है, कोई माइनस फाइनस लगाने की जरूरत नहीं है। कॉस जीरो तो वन हो जाएगा, लेकिन ई क्या है यहाँ पे जीरो है। प्लस इस, इसी को यूज करें, इसके तीन टुकड़े हो गए। दूसरा कौन है, एस टू है। कहाँ है एस टू, ये रहा एस टू। क्या है, ई डॉट डी एस। अच्छा एंगल कितना बना, थीटा बराबर जीरो डिग्री और थीटा बराबर नाइन्टी डिग्री बना है यहाँ पे, यहाँ पे भी जीरो डिग्री बना है, लेकिन उसका कोई हमें जरूरत नहीं है। तो cos zero degree plus E dot D S cos zero degree. कौन सा वाला, एस थ्री ले रहे हैं, सॉरी, तो नाइन्टी डिग्री एस थ्री हो गया। अब देखो अगली लाइन में लिखो, सिंस या we know that, हम जानते हैं, हम जानते हैं, सिंस we know that, हम जानते हैं कि चालक पट्टिका, चालक पट्टिका यानी conducting plate के अंदर, inside the conducting plate electric field remains zero, अंदर इनसाइड किसके, चालक पट्टिका के, ई जीरो होता है, ठीक है, डाल दें। और कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है, वन, वेरी गुड। ये ई जीरो रख दो इसको, ये ई जीरो किया तो ये क्या हो गया, एस वन क्या हो गया, पूरा जीरो आ गया, प्लस एस टू कितना आ गया, ई डॉट डी एस, क्योंकि कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, प्लस एस थ्री कितना आ गया, जीरो आ गया। क्यों आ गया, कॉस नाइन्टी जीरो होता है, जीरो रखा तो सारा कुछ जीरो हो गया। और ये जीरो क्यों हुआ, क्योंकि we know that, हम जानते हैं कि इन ई विद्युत क्षेत्र जीरो होता है किसके अंदर, किसके, चालक पट्टिका के, conducting plate के अंदर, अंदर, ठीक है, बिंदास। चलो क्या क्या बच गया, ई डॉट डी एस और S two is equals to, ये लिखते जाओ साथ में, इसको भूलना नहीं है, क्योंकि इसकी वैल्यू नहीं डालोगे तो होगा ही नहीं। चीज़ तो हमें कोई ना कोई बराबर में चाहिए होगा। जब हम कोई भी इक्वेशन सॉल्व करते हैं तो बराबर में या तो जीरो होगा या कुछ वैल्यू होगी। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करते हैं द्विघात समीकरण, तो हम लोग बराबर में जीरो लेके चलते हैं, क्योंकि समीकरण उसने एक तरफ दे रखी है, तो ऐसा थोड़ी है, तो लिखना तो पड़ेगा ना। Summation Q upon epsilon naught, ये भी क्या आ गया, summation Q upon epsilon naught, यहाँ क्या आ गया, summation Q upon epsilon naught. अगली लाइन में देखो, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, कांस्टेंट है, समान विद्युत क्षेत्र है, ठीक है, विद्युत क्षेत्र समान है, लिख दिया करो, विद्युत क्षेत्र एक समान है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, तो ई क्या आ जाएगा, कांस्टेंट से बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट है तो इस इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा। इंटीग्रेशन किसका करना है, अब डीएस का करना है, डीएस का खुद का क्या हो जाता है, एस हो जाता है, इसका क्या आ जाएगा, sigma S upon epsilon naught. समझ में आ गया, डीएस का इंटीग्रेशन कर दिया है इसी लाइन में, एस से एस को मार दिया, क्या बचा, ई बराबर इलेक्ट्रिक फील्ड निकल गया हमारा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ये आ गया हमारा इसका। आर आ रहा है कहीं? इसमें भी आर दूरी नहीं आ रही है ना, इससे पहले वाले में भी नहीं आ रही थी, सेकंड वाले के अंदर आर दूरी नहीं आ रही थी। यानी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या बोलोगे, इंडिपेंडेंट ऑफ डिस्टेंस, विद्युत क्षेत्र दूरी पर निर्भर नहीं करता। लिख देना थोड़ा सा, विद्युत क्षेत्र दूरी पर निर्भर नहीं करता। क्यों लिखना है? क्योंकि अभी तक जितने भी हमने विद्युत क्षेत्र निकाले हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड निकाले हैं, वो सब के सब दूरी पर निर्भर कर रहे थे। कोई आर आ रहा था, कोई आर स्क्वायर आ रहा था, कोई आर क्यूब आ रहा था, आ रहा था कि नहीं आ रहा था? विद्युत क्षेत्र दूरी पर निर्भर नहीं करता। तो ये लिखना इतना सा लिख दोगे तो फर्क क्या चला जाएगा तुम्हारा, है ना। Electric field doesn't depend on R, depend on, depend upon distance. बस फॉर्मूला तुम्हें याद रखना। अच्छा, इससे पहले वाला क्या था, उसमें क्या था, इसमें नीचे टू आ गया था। क्यों आ गया था? क्योंकि वो आर पार निकल गया था, <laughs> आर पार निकल गया था, तो ये और ये सेम हो गई थी, तो दो चीज़ें जुड़ गई थी, तो जुड़ गई थी, अपॉन में टू आ गया था, इसमें अपॉन में टू नहीं है। अब जब भी तुम्हें आगे वो देगा, न्यूमेरिकल भी आएंगे, तो वो पट्टिका का नाम देगा, प्लेट बोलेगा, तो प्लेट दे तब ये लगाना है, शीट दे, परत दे तो नीचे टू लगाना है। फॉर्मूला तुम्हें याद होगा, ठीक है। अभी तक हम तीन फॉर्मूले बना चुके हैं, मालूम पड़ा इसका, ये तीसरा वाला है। पहले वाले का क्या बना था, electric field equals to two K lambda upon R. ये रेखीय आवेश घनत्व के लिए था, लीनियर चार्ज डेंसिटी वाला जो अपन ने किया था, लाइन चार्ज के लिए किया था अपन ने, रेखीय आवेश अपरिमित अनंत। दूसरा वाला, इससे पहले वाला हमने किया तो क्या बना था, sigma upon two epsilon naught. ये किया तो ये क्या बना, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. ये सब काम आएंगे आगे, इलेक्ट्रिक फील्ड आगे आगे वो तुम्हें प्लेटें देगा ऐसी, या परत देगा, शीट देगा, पट्टी का देगा, तो बोलेगा तुम वैल्यू डालो, और वहाँ पे फिर क्या तुम खुजली करोगे खोपड़े पे, तो फिर वहाँ वो काम नहीं आएगा खुजली करना। हो गया ये। अब हम क्या बनाएंगे, इसके ग्राफ बनाएंगे। तो बना तो ग्राफ, सबसे पहले हमें किस पे बनाना है, ई और सिग्मा पे बनाना है। E proportional to sigma, E समानुपाती है सिग्मा के, दिख रहा है यहाँ से, ठीक है। क्या बनता है हमेशा, सिग्मा इधर ई इधर, क्या आएगा, सीधी रेखा, स्ट्रेट लाइन आएगी ये। ई और आर के बीच में बनवाएगा, इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने बना दिया था, फिर बना देता हूँ तुम्हारे लिए ई और आर के बीच में ग्राफ। तो ई और आर का तो कोई रिलेशन नहीं है, तो ई एंड आर लिख रहे हैं हम, आर, क्योंकि रिलेशन तो कोई है नहीं, प्रोपोर्शनल तो कह नहीं सकते, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल कह नहीं सकते, क्योंकि आर है क्या, आर जीरो है, आर है ही नहीं तो फिर क्या। तो अगर ई इधर रख रहे हो, ई इधर बढ़ रहा है, हम ऐसा बोल रहे हैं, ठीक है ना, नहीं नहीं बढ़ रहा, नहीं बढ़ रहा, और आर हम इधर रख रहे हैं, तब ग्राफ आएगा ये, और अगर चेंज कर दिया तो ग्राफ चेंज हो जाएगा, ध्यान रख लेना। ई और आर ये लो, क्योंकि ई कहाँ है, पहले वाले में वाई एक्सिस पे है ई, ये वाई है, और दूसरे वाले में एक्स पे है, तो दूसरा कौन है, जीरो है, ये क्या आर क्या है, जीरो है, तो ऐसा बनेगा। यहाँ पे ये ग्राफ थोड़ा चेंज होता है, बाकी में नहीं होता। तो ये तुम्हारा तीसरा भी हो गया डेरिवेशन। ईजी से है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझो इनका कि वो हमें बोल क्या रहा है।
सीधी रेखा, स्ट्रेट लाइन को सीधी रेखा बोलते हैं। और फॉर्मूले चटपट चपाट से याद होने चाहिए, तभी देखो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर पाओगे। चैप्टर खत्म होने के बाद में मैं क्वेश्चन करवाऊंगा कुछ जो नीट में और आईआईटी में आए हुए हैं, तो यहाँ पे ये फॉर्मूले की जरूरत पड़ेगी फिर। समझ में आ गया? मैं नहीं चाहता कि कुएं के मेंढक बने रहोगे, ये बस कि ट्वेल्थ पास करनी है, बस हमें ट्वेल्थ निकालनी है इसलिए हम तो पढ़ रहे हैं, नहीं ऐसा नहीं। ठीक है, ग्राफ भी बना दिया मैंने। ये दो क्यों बताया, समझ में आ रहा है? आर जीरो है, आर नहीं आ रहा है इसके अंदर, तो आर की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी वो कई बार हमसे बनवाता है। समझ में आ गया ना, क्यों बनवा रहा है वो उसकी मर्जी है, तुम्हें याद करवाने के लिए कि भाई इलेक्ट्रिक फील्ड कई बार ऐसा भी होता है जो दूरी पर डिपेंड नहीं करता। इलेक्ट्रिक फील्ड विद्युत क्षेत्र दूरी पर निर्भर नहीं करता, वो कौन से फॉर्मूले, वो ये फॉर्मूले हैं। दूसरा है ये रहा, इससे पहले वाला एक हमने और पढ़ा था, ये इसमें भी नहीं कर रहा था, हटा दिया मैंने, लिख दिया। ठीक है, तो कोऑर्डिनेट निर्देशांक तो जानते हो कि दो कॉमा पाँच दे रखा है और जीरो कॉमा पाँच दे रखा है, नौ कॉमा जीरो दे रखा है, तो वाई क्या होगा, एक्स का ग्राफ बनाना है वो है, इसमें आर नहीं है तो आर पे कोई ग्राफ ही नहीं बनेगा। कांस्टेंट चल रहा है ई, और ई यूनिफॉर्म है हम बोल रहे हैं तो तभी तो ये, वरना तो ई का भी टेढ़ा मेढ़ा आ सकता था। समझ में आ रहे हो, ई का कभी इधर बन जाता, कभी इधर बन जाता, कभी इधर, ऐसा नहीं है, ई कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म है, लिखा है हमने, ये रहा विद्युत क्षेत्र है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। बैठ गया। तो अब इसके कुछ न्यूमेरिकल करते हैं, एक आध दे रखा तुम्हारी बुक के अंदर एग्जाम्पल, उसको निपटाते हैं, सलटाते हैं। बस याद कर लेना कि जब भी conducting plate आए लौटे चौको पाए, कैसे चौको पाए, सी से चौको और पी से पाए, चौको पाए, चौको पाए, चौको पाए, बैठ गया। Conducting plate चौको पाए, चौको पाई के अंदर तुमने देखा था क्या था, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो था। क्यों था इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो? क्योंकि उसके अंदर चौको पाई थी नहीं, खा गए खाने वाले। ठीक, मिलते हैं जल्दी किसी दूसरे लेक्चर पे, पढ़ते रहो, तैयारी करते रहो, घोट लो, गुड।